Hello everyone, welcome to drama one. Part thirteen की शुरुआत में हम देखते हैं कि हानुल ग्रीन के पास आता है। जो भी उसने कन्फेस किया था वो तो सिर्फ वो सोच रहा था, असल में ऐसा कुछ नहीं हुआ था। हानुल जब रिंग निकालने के लिए जाता है तो चिल्लाने की आवाज़ आती है क्योंकि जयहुन का पैर मुड़ चुका था। ग्रीन नीचे चली जाती है। हानुल का कन्फेशन तो अधूरा ही रह जाता है। पुलिस स्टेशन में सीन सियोली जोंगसू को कॉल करके बता देता है कि वो जल्द ही एक मूवी देखने वाला है, मैंने उसका प्रीमियर भी लॉन्च कर दिया है। सियोली गुस्सा करके कहता है कि साली जियंग ने सीन का साथ दे ही दिया। ये लोग जब वापस आ रहे थे तो काइली और जयहुन सो चुके थे। हनुल कहता है कि क्या होगा अगर मैं कहूँ कि मेरी एक गर्लफ्रेंड है। ग्रीन कहती है कि क्या तुम डेट कर रहे हो। हनुल कहता है कि क्यों तुम्हें जलन हो रही है। ग्रीन कहती है कि नहीं, तुम्हारे पीछे फिर पेपराजी पड़ जाएंगे, तुम्हारे खिलाफ न्यूज़ में छप जाएगा कि तुम अभी से ही डेट करना स्टार्ट कर दिए हो। हनुल कहता है कि ये मेरा मतलब नहीं था, अगर क्या होगा कि मैं तुम्हारे ही जैसी दिखने वाली एक लड़की को घर लेकर आऊँ और कहूँ कि मैं इसे डेट कर रहा हूँ तो तुम्हें कैसा लगेगा। ग्रीन कहती है कि ये चीज़ फिर मुझे काफ़ी डिस्टर्ब करेगी, मैं तो मर ही जाऊँगी, मेरी ही कार्बन कॉपी को तुम घर कैसे ला सकते हो। हानुल वॉज लाइक, इससे तो बात करना ही बेकार है। सीन वापस आता है, वो यूनसू से पूछता है कि क्या हुआ, तो यूनसू कहता है कि चान्ही की माँ किसी और से शादी करने के लिए जा रही है। सीन कहता है कि फिर चलो उसकी शादी को बिगाड़ने चलते हैं, वो ऐसा कैसे कर सकती है, उसे ज़रूर पछतावा होगा। ये लोग वहाँ आते हैं, उन्हें भी चान्ही की माँ के बारे में पता लगता है तो वो भी वही बात दोहराते हैं जो कि अभी अभी सीन ने कहा था। यूनसू कहता है कि तुम लोग भी ना, मुझे कुछ भी नहीं करना है, वो अपनी ज़िंदगी में खुश है तो तुम लोग कौन होते हो उसकी ज़िंदगी को बिगाड़ने वाले। अगले दिन जूहन को पुलिस पकड़कर ले जा रही थी। उस पर आरोप था कि जियंग के साथ उसने मिलकर जीनू को डराया और हानुल को फंसाया है। जूहान सियोली को कॉल भी करता है पर वो उसकी कॉल नहीं पिक करता, यानी कि सियोली ने भी अपने हाथ धो दिए हैं। जूहान पुलिस वालों को ये भी नहीं बता पाता कि ये सारा कांड का प्लान तो सियोली जोंगसुक का था, उसने तो बस उसके कहने पर ये सब कुछ किया है। जूहान के पास कोई सबूत नहीं था, इसलिए वो इसमें कुछ कर भी नहीं सकता था। अगले दिन कोर्ट में जियंग आती है, उस पर लोग अंडे फेंक कर उसकी काफ़ी ज़्यादा बुराई करते हैं। डैड आकर अपनी बेटी को बचा रहे थे। जियांग की माँ हानुल के पैर पकड़ लेती है कि प्लीज़ मेरी बेटी को बचा लो, अगर तुम कहोगे कि उसे माफ़ कर दिया जाए तो कोर्ट उसे छोड़ देगी, उसे सज़ा नहीं देगी। ग्रीन गुस्सा होकर कहती है कि मैं भी आपके घर के चक्कर इतने ही काटती थी कि आप जियांग को बोलो कि वो हानुल को सज़ा ना दे, पर आपने तो ऐसा कुछ नहीं किया, उल्टा आप तो मेरी बेइज्जती करके हमेशा ही मुझे भगा देती थी, पर फिर भी मैं आपके घर आती रही और मिन्नतें करती रही, पर आपने मेरी एक भी नहीं सुनी। जियांग की माँ ग्रीन के पैर पकड़ लेती है कि प्लीज़ मेरी बेटी को बचा लो, उस पर दया कर दो। ग्रीन उस पर गुस्सा करने लगती है तो सीन ग्रीन को संभालता है। ये सारा मामला जज के सामने लाया जाता है। जज हानुल से पूछते हैं कि तुम क्या कहना चाहते हो, तो हानुल जज से कहता है कि मैं नहीं चाहता कि जियांग को कोई सज़ा मिले। आज जियांग को अपने किए पर बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो रहा था। वो हानुल को देखकर कहती है कि तुम कौन होते हो ये तय करने वाले कि मुझे सज़ा मिलनी चाहिए या फिर नहीं। हानुल कहता है कि मैं ये भी नहीं चाहता कि आप जुहान को भी सज़ा दे, मैं उसे माफ़ करता हूँ। इतना कहते ही वो सीन की ओर देखता है। सीन कहता है कि पगला कहीं का। ये दोनों फिर अकेले में बात कर रहे थे, जहां सीन कहता है कि उस फोटो और वीडियो को लेने के लिए मैंने अपनी पूरी जी जान लगा दी थी, मैं काफ़ी स्ट्रेस में भी रहा था, पर अचानक से ही तुम साधु संत बन गए। हानुल, सच में तुमने मुझे निराश कर दिया है, पर ग्रीन मैं कहता हूँ वो तो तुम्हें आज मार ही डालेगी। फिर ये लोग स्टूडियो में होते हैं जहां हानुल सिन के पीछे छुपा था। ग्रीन कहती है कि क्या कोई तुम भगवान हो, जीसस हो या फिर बुद्ध हो, तुम ऐसा कर कैसे सकते हो। सीन तो इन दोनों भाई बहन के बीच सैंडविच बन गया था। ग्रीन फिर हानुल को मारने के लिए जा रही थी तो हानुल साइड में हट जाता है और मानसिक को लग जाती है। तब जाके ग्रीन थोड़ा शांत होती है। चीनू एब्रॉड म्यूजिक की पढ़ाई करने के लिए जाने वाला था। ये बात वो सीन को बता देता है। सीन कहता है कि ये तो काफ़ी अच्छा है। हानुल बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गया था, इसलिए इन लोगों को एक कमर्शियल शूट करने को मिलता है। इन लोगों को यहाँ पर सौ बाउल रामेन खाना था। काइली इतना ज़्यादा खा नहीं सकता था तो सीन उसे कहता है कि तुम इतने एरोगेंट क्यों हो, ऐसे खाओ जैसे कि तुमने सालों से कुछ भी नहीं खाया हो। हानुल राम्योन खा खाकर थक गया था तो ग्रीन उसे कहती है कि जो भी हो जाए पर तुम्हें तो ये करना ही होगा क्योंकि ये हमारा पहला कमर्शियल है। सीन कहता है इशारों में कि तुम अच्छा कर रही हो तो ग्रीन उसे रिप्लाई में हार्ट बनाकर देती है। शेफ नूडल्स बनाकर थक गया था तो वो ग्रीन से बदतमीज़ी करता है। सीन ने यह सब कुछ देख लिया था तो वो कहता है कि वो मैनेजर एक औरत है तो तुम उसे ठीक से बात करना, अगर हमारा मूड अच्छा रहेगा तो ही हम लोग अच्छे से शूट कर पाएंगे। सीन तो ये कहकर जाने लगता है पर ग्रीन ने उसकी सारी बात सुन ली थी। मिस्टर ब्यून अकेले ही बैठकर खाना खा रहे थे। उस रेस्टोरेंट में जुन्हा का गाना बज रहा था जो कि हानुल के बड़े भाई संघ्यून का था। वो पुरानी बातों को याद करते हैं कि सीन एक दिन संघ्यून को लेकर उसके पास आया था। तब हम पहली बार हानुल के बड़े भाई संघ्यून को देखते हैं। वो बहुत ही शर्मीला इंसान था। संघ्यून ने एक गाना लिखा था जो कि मिस्टर ब्यून देख रहे थे।
वो देखकर कहते हैं कि मुझे तो इसमें कुछ भी समझ में नहीं आया। ये दोनों ही फिर हंसने लगते हैं। मिस्टर ब्यून देखते हैं कि संगह्युन का पैर तो अपाहिज है क्योंकि उसे पोलियो हुआ है। मिस्टर ब्यून सियोली को ये गाना दे देते हैं। सियोली को भी ये गाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। वो संगह्युन की तारीफ़ करने लगते हैं। वो कहते हैं कि वो तो कोयले की खान से निकला हुआ डायमंड है, उसमें काफ़ी टैलेंट है। मिस्टर ब्यून कहते हैं कि पर संगह्युन उसको पोलियो हुआ है। ये सुनकर सियोली जोंगसुक दंग रह जाता है, पर वो कहता है कि कितनी बुरी बात है, उसके अंदर टैलेंट तो है पर अब हम क्या कर सकते हैं, पर कोई बात नहीं, उसे गाना गाने दो। संगह्युन फिर गाना रिकॉर्ड करता है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। केटोप की हालत अभी ठीक नहीं थी। केटोप ने बस स्टार्टअप ही किया था, इसलिए वो दूसरी कंपनी से मदद मांगने के लिए जाता है। तो दूसरी कंपनी का जो सीईओ था वो केटोप की बहुत ही ज़्यादा बेइज्जती करता है, साथ में सीईओ ली जोंग सुक की भी। दूसरी कंपनी का जो सीईओ था उसे संगह्युन का गाना बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था, तो वो सीईओ ली से कहता है कि वो गाना जुन्हा को गाने दो, इसके बदले में मैं तुम्हें तीन गुना और पैसे दूंगा। सीईओ ली नहीं मानता कि उस बच्चे ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की है, पर वो जो दूसरी कंपनी का सीईओ था वो कहता है कि केटोप की हालत के बारे में तो तुम्हें पता है ना कि क्या होगा, मैं तुम्हारी मदद ही तो कर रहा हूँ। सियोली उसकी ऑफ़र को मान लेते हैं। मिस्टर ब्यून को जब ये पता लगता है तो वो सियोली पर गुस्सा हो रहे थे कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। संगह्युन भी रोते हुए सियोली जोंगसुक के पास आता है तो वो उसकी काफ़ी बेइज्जती करता है। ये सीन बिल्कुल ऐसा ही था जो कि हमने एपिसोड वन की शुरुआत में देखा था कि सीन एक राइटर से बहस कर रहा था। सीन ने उस राइटर की जिस तरह से बेइज्जती की थी, सियोली जोंगसुक भी संगह्युन की ऐसे ही बेइज्जती कर रहे थे। संगह्युन फिर से कहता है कि मैं अपनी फैमिली को क्या जवाब दूंगा, मेरी फैमिली इंतज़ार कर रही है कि मेरा गाना कब रिलीज़ होगा। सियोली जोंगसुक उसकी फिर से बेइज्जती करता है कि तुम पैर से लंगड़े हो, कभी किसी आइडल को देखा है कि वो अपाहिज है? मैं क्या तुम्हें चंपू लगता हूँ कि तुम्हारे जैसों को यहाँ पर रखूँगा? बेचारा संगह्युन ये सुनकर काफ़ी बुरा फील करता है, वो आगे से कुछ भी नहीं बोल पाता। वो हान रिवर के ओवरब्रिज पर खड़ा था, वो अपने पैर को ठीक करने की ट्राई कर रहा था, पर वो भी ये बात अच्छे से जानता है कि अब उसका पोलियो कभी भी ठीक नहीं हो सकता। वो अपनी फैमिली फ़ोटो को देख रहा था। वो कहता है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। इतना कहते ही वो पानी में कूद कर सुसाइड कर लेता है। सिन ने भी जिस राइटर की बेइज्जती की थी उसने भी शायद संगह्युन की ही तरह सुसाइड कर ली होगी, पर उसके मरने के बाद सीन तो सुधर गया, पर सीईओ ली जोंगसुक वो अभी भी गंदे ट्रिक्स करता है। ज़्यादा पैसे कमाने के लिए वो चूहान जियांग जैसे लोगों को लालच देता है। उसके बाद जब वो उसके किसी काम के नहीं रहते तो उसका पत्ता केटोप से कट कर देता है। एपिसोड थर्टीन होता है यहीं पर ही ख़त्म। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो उसे लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो उसे SUBSCRIBE भी कर देना। Thank you for watching.